पीसीएस करंट न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा चर्चा का विषय है Rajiv Gandhi की 80वीं जयंती। आज यानी 20 अगस्त को Rajiv Gandhi की 80वीं जयंती मनाई जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi की 80वीं जयंती पर श्रद्धांजलि दी है। अब बात कर लेते हैं Rajiv Gandhi के बारे में। इनका जन्म 20 अगस्त 1944 को बॉम्बे, वर्तमान मुंबई में हुआ था। 40 साल की उम्र में Rajiv Gandhi भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने थे। 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को Indira Gandhi की हत्या के बाद Rajiv Gandhi प्रधानमंत्री बने। बता दें कि Indira Gandhi की हत्या उनके ही दो अंगरक्षकों ने गोली मारकर कर दी थी। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री Rajiv Gandhi की भी हत्या 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को तमिलनाडु के श्री पेरुम्बुदूर में एक आत्मघाती बम विस्फोट के परिणाम स्वरूप हुई थी। Rajiv Gandhi के प्रमुख कार्य निम्नलिखित हैं। Rajiv Gandhi की पहल पर अगस्त उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय दूरसंचार नेटवर्क की स्थापना के लिए centre for development of telematics की स्थापना हुई। इस पहल से शहर से लेकर गांवों तक दूरसंचार का जाल बिछना शुरू हुआ और जगह-जगह पीसीओ खुलने लगे, जिससे गांव की जनता भी संचार के मामले में देश दुनिया से जुड़ सकी। इनके दूरसंचार के क्षेत्र में बहुमूल्य योगदान के कारण इन्हें डिजिटल इंडिया का आर्किटेक्ट और सूचना तकनीक और दूरसंचार क्रांति का जनक कहा जाता है। इनके कार्यकाल के दौरान इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के जरिए वोट देने की उम्र सीमा 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। देश में पहले कंप्यूटर आम जन की पहुंच से दूर थे, मगर Rajiv Gandhi ने सैम पित्रोदा के साथ मिलकर देश में कंप्यूटर क्रांति लाने की दिशा में काम किया। इनकी सरकार ने उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की और इसी शिक्षा नीति के अंतर्गत आवासीय विद्यालयों की परिकल्पना की गई है, जिन्हें जवाहर नवोदय विद्यालय का नाम दिया गया है। पंचायती राज से जुड़ी संस्थाएं मजबूती से विकास कार्य कर सके, इस सोच के साथ Rajiv Gandhi ने देश में पंचायती राज व्यवस्था को सशक्त किया। आइए नोट कर लेते हैं अभ्यास प्रश्न। Rajiv Gandhi के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Rajiv Gandhi भारत के सबसे युवा प्रधानमंत्री बने थे। दो, इन्हें डिजिटल इंडिया का आर्किटेक्ट और सूचना तकनीक और दूरसंचार क्रांति का जनक कहा जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा यहाँ से कथन सही है या फिर है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजिएगा। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।